नमस्कार, सबसे पहले आप सभी को वर्ष 2022 की शुभकामनाएँ। कैसा रहने वाला होगा यह नया साल? career, finance, स्वास्थ्य और पारिवारिक दृष्टि से tula rashi के जातकों के लिए आइए जानते हैं इस वीडियो में। ग्रह गोचर का क्या प्रभाव होगा यह हम इस वीडियो में जानेंगे। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि और नामाक्षर पर आधारित है। tula rashi के लोग कुशल राजनीतिज्ञ, विचारशील और चतुर होते हैं। स्वभाव संतुलित रहता है और हर वस्तु को संपूर्ण समीक्षा और परीक्षण के बाद समझते हैं। अब बात करते हैं career के दृष्टिकोण से वर्ष 2022 का हाल तो कैसा रहेगा वर्ष 2022 tula rashi के लोगों के लिए career की दृष्टि से। वर्ष की शुरुआत में कार्य क्षेत्र में आपको भाग्य का साथ मिलेगा। जो लोग नौकरी पेशा हैं उन्हें प्रमोशन के साथ-साथ कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी भी मिल सकती है। साल का दूसरा भाग career के लिहाज से काफी चुनौतीपूर्ण हो सकता है। जो लोग नौकरी या काम बदलने का विचार करते हैं उन्हें अपनी वर्तमान नौकरी छोड़ने से पहले कोई नई नौकरी में शामिल होने से पहले उचित विश्लेषण और शोध करने की सलाह दी जाती है। व्यापारिक रूप से वर्ष पिछले वर्ष की अपेक्षा काफी बेहतर रहेगा। बात करते हैं आर्थिक स्थिति की, तो अप्रैल से सितंबर तक का समय आपको धन लाभ की प्राप्ति के लिए बहुत ही उत्तम कहा जाएगा। उसके साथ ही कुछ खर्चे संभव हैं और विशेष तौर से सितंबर के महीने में आप दिल खोलकर खर्च करते नजर आएँगे। ऐसे में आपको अपने धन को संचय करने और अपने खर्चों पर लगाम लगाने की आवश्यकता है। बात करें पारिवारिक दृष्टि से, आपको किसी कारण अपने घर से दूर जाना पड़ेगा। इसके साथ ही काम की अधिकता के चलते पारिवारिक पूरी या परिवार में सामंजस्य की कुछ कमी के योग बनेंगे, जिससे परिवार में मनमुटाव संभव है। लेकिन वर्ष के उत्तरार्ध भाग पारिवारिक संबंधों के दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छा जीतने वाला है। आपके परिवार और रिश्तेदारों के साथ संबंधों में सुधार होगा और आप अच्छा महसूस करेंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो इस वर्ष आपको विशेष सावधानी बरतने की जरूरत होगी, अन्यथा कोई रोग आपको परेशान कर सकता है। ऐसे में आपके लिए बेहतर होगा कि अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखते हुए हर प्रकार की छोटी-मोटी समस्याओं से अपने शरीर का बचाव करें और मौसम के बदलाव से पैदा होने वाली बीमारियों के प्रति सतर्क रहें। इस वर्ष की शुरुआत आपको कुछ सामान्य उपाय करनी चाहिए।
वर्ष की शुरुआत माता दुर्गा की उपासना, आराधना और उनके दर्शन पूजन से करें। प्रत्येक शुक्रवार को गौ माता को आटे का पेड़ा खिलाएं और संभव हो सके तो अपने सहकर्मियों के साथ अच्छा व्यवहार करें। धन्यवाद।